ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में हम सभी माता पार्वती की वो कथा सुनते हैं जब उन्होंने गणेश जी को जंगल में छोड़ दिया था। क्या हुआ था ऐसा कि उनको जंगल में छोड़ा और क्या हुआ उसके बाद? कहते हैं कि एक घने जंगल में शिशु गणेश को माता पार्वती छोड़ करके चली गईं। उस जंगल में हिंसक जीव ही घूमा करते थे। वहाँ कभी कभार ऋषि मुनि भी उस जंगल से गुजरते थे। उस भयानक जंगल में एक सियार ने उस बच्चे को देखा और वह उसके पास जाने लगा। तभी उसी समय ही वहां से ऋषि वेद व्यास के पिताजी पराशर मुनि गुजरे और उनकी दृष्टि उस अबोध बालक पर पड़ी और उन्होंने देखा कि एक सियार भी उस शिशु की ओर धीरे-धीरे आ रहा है। पहले तो पराशर मुनि ने सोचा कि कहीं यह इंद्र का कोई खेल या माया तो नहीं है जो मेरा तप भंग करना चाहता हो। यह सोचते हुए महर्षि पराशर तेजी से शिशु की ओर बढ़े और यह देख करके कि वह सियार अपनी जगह पर ही रुक गया, फिर चुपचाप ही वन में कहीं गुम हो गया। महर्षि पराशर ने उस बालक को ध्यान से देखा। उसकी चार भुजाएं थीं, रक्त वर्ण और गजवदन था, सुंदर वस्त्र पहन रखे थे। तब उन्होंने उसके छोटे-छोटे चरणों को देखा तो उस पर ध्वज, अंकुश और कमल की रेखाएं स्पष्ट नजर आ रही थीं। यह देख करके महर्षि के शरीर में रोमांच हो आया और वे समझ गए कि यह कोई साधारण बालक नहीं बल्कि स्वयं प्रभु थे। तब उन्होंने शिशु के चरणों में अपना मस्तक रख दिया और वे खुद को भाग्यशाली समझने लगे। वे उस शिशु को लेकर के अपने आश्रम पर चल पड़े, यानी कि चले गए। उनकी पत्नी वत्सला ने जब महर्षि के हाथों में एक नन्हे बालक को देखा तो पूछा, यह आपको कहाँ से मिला? महर्षि ने कहा कि यह जंगल के एक सरोवर के तट पर पड़ा था। लगता है कि कोई क्रूर हृदय अभागा इसे वहां छोड़ गया है। वत्सला शिशु को देख करके प्रसन्न हो गईं। तब पराशर ने अपनी पत्नी को समझाया कि यह साक्षात त्रिलोकीनाथ हैं, यह हमारा उद्धार करने के लिए आए हुए हैं। यह वचन सुनकर के वत्सला रोमांचित हो गईं और दोनों ने मिलकर के गणेश जी का लालन पालन किया। कहते हैं कि भगवान श्री गणेश ने कृत युग में कश्यप और अदिति के यहाँ श्री अवतार महोत्कट विनायक नाम से जन्म लिया था। इस अवतार में गणपति ने देवांतक और नरांतक नामक राक्षसों का संहार करके धर्म की स्थापना की और अपने अवतार के, अ, समाप्ति की। उसके बाद त्रेता युग में गणपति ने उमा के गर्भ से भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन जन्म लिया और उन्हें गणेश नाम दिया गया। इस अवतार में गणपति ने सिंधु नामक दैत्य का विनाश किया और ब्रह्मादेव की कन्याएं सिद्धि और रिद्धि से विवाह किया। द्वापर युग में गणपति ने पुनः पार्वती जी के गर्भ से जन्म लिया और गणेश कहलाए, परंतु गणेश के जन्म के बाद किसी कारणवश पार्वती ने उन्हें जंगल में छोड़ दिया, जहां पर पराशर मुनि ने उनका पालन पोषण किया। इन्हीं गणेश ने ही ऋषि वेद व्यास के कहने पर महाभारत लिखी थी। इस अवतार में गणेश ने सिंदुरासुर का वध करके उसके द्वारा कैद किए गए अनेक राजाओं और वीरों को मुक्त कराया था। इसी अवतार में गणेश ने वरेण्य नामक अपने भक्त को गणेश की गीता के रूप में शाश्वत तत्व ज्ञान का उपदेश दिया था। ऐसा भी कहा जाता है कि वे महिष्मती वरेण्य वरेण्य के पुत्र थे। कुरूप होने के कारण उन्हें जंगल में छोड़ दिया गया था। तो इस प्रकार से गणेश जी की ये कथा रही। इसका श्रवण करने वाले को भी बहुत लाभ होता है। तो प्रेम से बोलिए गणपति बप्पा मोरया। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। तो ऐसी नए प्रसंग कथा के लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। जब भी नई वीडियो ताकि हम लाएं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।